इस वीडियो को देखने वाला शायद ही कोई होगा जिसने Ram Mandir विवाद के बारे में ना सुना हो। 3D Animation की मदद से आज इस वीडियो में आपको फ्यूचर में बनने वाले Ram Mandir की पूरी जानकारी मिलेगी। तो चलिए बहुत ही बेसिक लेवल से शुरुआत करते हैं। उदाहरण के लिए एक छः फुट का आदमी इतना लंबा दिखता है और इतना एरिया होता है वन स्क्वायर किलोमीटर, यानी कि वन किलोमीटर लंबी चार सड़कों को आपस में जोड़ दो। एक स्क्वायर किलोमीटर 250 एकड़ के बराबर होता है। तो हम जिस 67 एकड़ ज़मीन की बात कर रहे हैं वो इतनी हुई। चौंकाने वाली बात यह है कि ये विवादित ज़मीन है ही नहीं। जो विवादित ज़मीन है वो सिर्फ 2.77 एकड़ है, यानी कि सिर्फ इतना। इसे ही राम जन्मभूमि कहा गया है और जितना भी विवाद था वो इस 2.77 एकड़ के लिए ही था। अब 9 नवंबर 2019 को supreme court ने जो फैसला सुनाया था उसके अनुसार हिंदुओं को दी गई जमीन से दुगनी जमीन यानी कि 5 एकड़ मुस्लिम पक्ष को मस्जिद बनाने के लिए दी जाएगी। अब ये ही 2.77 एकड़ जमीन 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे से पहले ऐसी दिखती थी। मस्जिद, सीता की रसोई, राम भंडार और राम चबूतरा। और 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को विश्व हिंदू परिषद और बीजेपी से जुड़े डेढ़ लाख लोगों ने मिलकर मस्जिद गिरा दिया। उसके बाद ये ज़मीन विवादित मसला बन गई। मस्जिद इसलिए गिराया क्योंकि हिंदुओं का मानना था कि इस ज़मीन पर ही श्री राम भगवान का जन्म हुआ था और 16वीं शताब्दी में मंदिर तोड़ के बाबरी मस्जिद बनाया गया था। खैर, 2020 के अंत तक तैयार होने वाला Ram Mandir कुछ ऐसा दिखाई देगा। इसकी लंबाई 270 फीट, चौड़ाई 145 फीट और ऊंचाई 141 फीट होगी। मंदिर की बनावट को अच्छे से समझने के लिए खाली ज़मीन से शुरुआत करते हैं। सबसे पहले करीब 25 फुट ऊंचा foundation stone होगा। उसके ऊपर 6 फीट ऊंचा छोटी डिजाइन में चबूतरा होगा। उसके ऊपर 16 फुट 3 इंच की ऊंचाई के 106 pillars लगेंगे। रामलला की भव्य मूर्ति इस गर्भगृह में विराजमान होगी। गर्भगृह के चारों तरफ परिक्रमा लगाने की जगह होगी। उसके बाद पहली मंजिल का चबूतरा होगा। उसके बाद 14 फुट 3 इंच ऊंचाई के 106 pillars पहली मंजिल पर भी लगेंगे। उसके ऊपर छत और गुंबद होंगे। पर ध्यान देने वाली बात है ये शिखर, जो कि पैंसठ फुट तीन इंच का होगा और इसके ऊपर भगवान राम के नाम का झंडा फहराया जाएगा। इस प्रकार देखा जाए तो मंदिर में कुल 212 pillars होंगे। हर एक पिलर में 16 मूर्तियां डिजाइन होंगी जो कि हिंदू देवी देवताओं की होंगी। मंदिर में एंट्री टोटल पांच जगह से हो पाएगी।
लेकिन मेन एंट्री इस जगह से होगी जिसे सिंह द्वार बोला जाएगा। पूरे मंदिर में कुल 24 दरवाजे होंगे, जिनकी चौखटें संगमरमर के पत्थर से बनाई जाएंगी। जो मेन दरवाज़ा होगा वो मकराना के सफ़ेद संगमरमर के पत्थर से बनेगा। राम भगवान की मूर्ति ग्राउंड फ्लोर पर स्थापित की जाएगी और फर्स्ट फ्लोर राम दरबार के लिए होगा। मंदिर के मुख्य पांच हिस्से होंगे: सिंह द्वार, नृत्य मंडप, रंग मंडप, कौली, गर्भगृह और परिक्रमा। मंदिर में कुल 330 बीम का इस्तेमाल किया जाएगा। पूरे मंदिर में कहीं भी स्टील का इस्तेमाल नहीं होगा, क्योंकि मंदिर को भव्य बनाने के लिए भरतपुर राजस्थान के पत्थरों को बारीकी से तराशा जाएगा और सिर्फ उन्हीं पत्थरों का उपयोग होगा। मंदिर का लगभग 70% काम पूरा हो चुका है और बचा हुआ काम पूरा होने में 3-4 साल और लगेंगे। चंद्रकांत सोमपुरा ही वो शख्स हैं जिन्होंने Ram Mandir का डिज़ाइन और मैप तैयार किया है। खास बात यह है कि गुजरात में स्थित भव्य सोमनाथ मंदिर का मैप और डिज़ाइन इनके ही दादाजी ने बनाया था। ये Ram Mandir का मैप और मॉडल सोमपुरा जी ने 90 के दशक के शुरुआती सालों में बनाया था, जिसे उस समय भावी संतों ने और विश्व हिंदू परिषद ने स्वीकार किया था। ये जो बाउंड्री के अंदर का एरिया आप देख रहे हो, ये करीबन छः एकड़ ज़मीन है। चंद्रकांत सोमपुरा ने पूरा नक्शा छः एकड़ में इसलिए तैयार किया क्योंकि 2.77 एकड़ ज़मीन तो supreme court ने दे ही दी है और बची हुई सवा तीन एकड़ ज़मीन वो भी उपयोग में ली जा सकेगी जो सरकार के अंडर है। वो इसलिए क्योंकि जो 67 एकड़ ज़मीन सरकार के अंडर है वो अलग अलग ट्रस्ट की हैं। इस 67 में से सबसे ज़्यादा यानी कि 42 एकड़ ज़मीन सबसे बड़े ट्रस्ट राम जन्मभूमि न्यास की है। ये ज़मीन पिछले कई सालों में राम जन्मभूमि न्यास ने विवादित ज़मीन के आसपास रहने वाले लोगों से खरीदी थी। Ram Mandir के चारों तरफ चार छोटे छोटे मंदिर और होंगे, जिसमें भरत मंदिर, लक्ष्मण मंदिर, सीता जी मंदिर और गणेश जी का मंदिर होगा। भव्य Ram Mandir के जस्ट सामने एक बहुत बड़ा विजय स्तंभ होगा। मंदिर के डायमेंशंस को अच्छे से समझने के लिए ये याद रखें कि मंदिर के सामने खड़ा हुआ छः फुट का आदमी कुछ ऐसा दिखाई देगा और मंदिर की साइड एंट्रीज पे खड़ा हुआ छः फुट का आदमी कुछ ऐसा दिखाई देगा। मंदिर से हटके थोड़ा बाईं ओर चलें तो इस जगह पर कथा कुंज भी होगा।
इसमें टोटल चार जगह से एंट्री पॉसिबल होगी। रामकथा, महाभारत, रामायण, रामलीला जैसे स्टेज प्लेज के लिए यह जगह तैयार की गई है। इसके थोड़ा सा बगल में इस जगह पर रिसर्च सेंटर भी बनाया जाएगा। अगर मंदिर के दाईं ओर चलें तो इस जगह पे स्टाफ क्वार्टर्स होंगे। इसके अलावा ये जो अदर बिल्डिंग्स हैं, ये आने वाले भक्तों और दर्शकों के लिए धर्मशाला और भोजनशाला के लिए तैयार की जाएंगी। ये पूरी ज़मीन मजबूत फेंसिंग से प्रोटेक्टेड होगी और इस राम जन्मभूमि में घुसने के लिए ये चार मुख्य द्वार होंगे। 3D Animation के ज़रिए किसी भी बात को समझाना आसान हो जाता है। अगली 3D Animation वीडियो देखने के लिए इस एग्जाम्स इंक्वायरी यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।